कि जबी इस देश में तोभी लड़ाई का निरने लेना पड़ता है कि मी इंटेलिजन्स का सहरा लेके अपने देश के रक्षा के लिए एक बुश्काम करना पड़ता है तो उसमें परू चार रोग रहते हैं चार मिनिस्टर्स रहते हैं जो सिकरिटी की पाद करते हैं तो जो भी या अर्नम को सौने नहीं या उतके वाद देश के लिए नहीं तो पूरे जर्नालिजम के लिए एक लांचनास्पत चीज है इसे इतने साल में किसी जन्यालिस ने किसी समस्ता ने इस तरह का नैशनल सेक्विरिटी एक्ट के बारे में उलंगन किया है ऐसी कटना इस देश में ने हमने जोटीन युद्ध भी देखे अलब अलब पार्टी के सरकारें देखे उसमें भी इस तरह के बार अफिशल सिक्रेट डिस्क्लोज करने के बार्ट नहीं हो अब कहा वो तो डिफेंस मिनिस्टर थे और क्या सिस्टम होती है वो भी कहा तो विशेष्टा बाला घाट के बारे में अब कुछिया मना रहे थे बाला कोर्ट अब कहा कुछिया मना रहे थे लेकिन देश तो चालीस लोग हमारे जवान उरती हो गए थे उसमें दुप में थे दुप मना रहे थे और कहीं लोग उन पर बात कर रहे थे कि हमारे देश का अब दिन खला हो जाएगा ऐसा पर हो जाएगा और कौन बना करेगा यह भी संबाज चलेगा तो यह अन्तुनी जी ने जो कहा कि इसकी इसकी होनी चाहिए पर्टिकल अगले अफिसिल सेग्रेट एक के फारे में जो यह लिकाउट हो गया है यह हमारे देश के लिए और अगले आने मुझे सरकारों के लिए भी बहुत मुहतुकून बात है तो पार्लमेंट में तो यह इस पर उठाएंगे लेकिन सरकार ने इस पर जो ऑफिसिल सेग्रेट एक के बारे में जो करना है वह आभी तक नहीं किया है और यह सभी कि वंबबे की रिक्वार्ड ने के किस्क्लोज हो रहे हैं। ही यहां के रिकवार्ड में डिस्क्लोज हो रहे हैं और मुझे पुरा विश्वास है कि इतना सब होने के बार रख नब दूरव तो इसकी एंकॉर्य करेंगे और देश को बताएंगे कि किस तरह का काम किया है लेकिन हम तो चाहते हैं कि जो गुना किया है उन्होंने उसकी सजा मिलने चाहिए